Hello dosto, आप सबका स्वागत है Unique Love Tips चैनल पर। और अगर आप पहली बार चैनल को विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना चैनल को, और बेल आइकन को भी ऑल पे दबा देना ताकि सारे जो नोटिफिकेशंस है वीडियोस के वो आपको मिल सके। और इस चैनल पर मैं रिलेशनशिप के प्रॉब्लम से रिलेटेड और love tips related videos को अपलोड करती हूँ, तो अगर आपने चेक नहीं किया है जल्दी से जाके चेक करो, बहुत सारे वीडियोस चैनल पर अवेलेबल है। तो चलिए दोस्तों, आज का जो टॉपिक है उसे देख लेते हैं। और आज का जो टॉपिक है वो है रिलेशनशिप को बोरिंग से interesting kaise बनाएं। जी हाँ दोस्तों, आज का वीडियो का टॉपिक इसी के ऊपर आधारित है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को और समझ लेते हैं सारे पॉइंट्स को। रिलेशनशिप को बोरिंग से कैसे interesting बनाएं, लेकिन मेरा जो सवाल है थोड़ा सा अलग है, वो ये है कि रिलेशनशिप बोरिंग बना कैसे। पहले दिन से तो रिलेशनशिप बोरिंग नहीं था ना, तो कौन सी वो गलतियां हैं जिनकी वजह से रिलेशनशिप बोरिंग बनती है, उसी के बारे में आज हम जानेंगे। तो फर्स्ट जो पॉइंट है वो है ज़्यादा केयरिंग मत हो। जी हाँ, ज़्यादा अगर आप केयर दिखाओगे, ज़्यादा अगर आप पार्टनर की परवाह करोगे कि आपने खाना खाया या नहीं, आपने कितने रोटी खाए, या फिर आप क्या कर रहे हो, आप अभी तक सोए नहीं हो, अभी तक आप जाग रहे हो, तो वगैरह वगैरह ऐसे लोग करते हैं, ठीक है। तो ज़्यादा केयरिंग नेचर का होना भी लोगों के लिए इरिटेशन हो सकती है, क्योंकि आप तो दिल से करते हो, लेकिन हो सकता है कि आपका जो पार्टनर है उनको थोड़ा सा अजीब लग सकता है इस बात का, ठीक है। तो ज़्यादा केयर मत दिखाओ, क्योंकि जब आप नहीं थे उनके लाइफ में तब भी तो वो खाना खाता था ना या सोता था, राइट। तो ज़्यादा अगर आप केयर दिखाते हो, ज़्यादा अगर आप परवाह करते हो किसी की, तो उसको बोरिंग लगने लगता है, क्योंकि सेम चीज़ें आप रोज़ पूछते हो उससे कि खाना खाया नहीं, कितना रोटी खाया मेरे बाबू ने। तो ऐसे ऐसे थोड़ा सा अपने इमोशन पे कंट्रोल कीजिए और इतना ज़्यादा केयर मत दिखाइए, ठीक है। पॉइंट नंबर टू है ज़्यादा चिपकू मत बनो। आप लोग बहुत बड़ी गलती करते हो, यही करते हो, आप इतना ज़्यादा चिपकू बन जाते हो, आधे घंटे बाद बाद कॉल करते हो, पंद्रह मिनट बाद बाद मैसेजेस करते हो, ये सब क्या करते हो यार। वो भी तो इंसान है, उसको भी तो थोड़ा स्पेस दो, उसको भी तो थोड़ा अपने लिए टाइम चाहिए, पर्सनल स्पेस सबको चाहिए होता है, ठीक है। कोई बोलता है मुंह से, कोई नहीं बोलता है, इसका मतलब ये नहीं है कि उसको पर्सनल स्पेस नहीं चाहिए। तो थोड़ा सा उसको अकेले में भी रहने दो ताकि वो आपको मिस करने का मौका उसको मिले। आप लोग तो मौका ही नहीं देते हो मिस करने का, हमेशा लगे रहते हो कॉल पे, मैसेजेस पे, क्यों नहीं कर रहा रिप्लाई, अरे मुझे भूल गया है, मेरी याद नहीं आती तुम्हें, ये सब क्या लगा के रखा है यार। ऐसे किसी के पीछे हाथ धो के पड़ोगे तो ऑब्वियसली यार वो आपसे वो भी जाएगा ना, या वो ही जाएगी, व्हाटएवर, ठीक है? तो उसको बोरिंग लगेगा आपसे बात करना कि यार क्या बात करें, हमेशा कॉल पे या मैसेजेस पे लगी रहती है या लगा रहता है। तो ऐसा मत करो, खुद की भी एक वैल्यू है आपकी, तो उसको भी बिल्ड करो, ठीक है? ऐसा करो कि उसको भी आपके कॉल का या मैसेजेस का वेट करे, वो उसको भी आपके कॉल मैसेजेस का इंतज़ार रहे, तभी तो आएगा मज़ा ना। ऐसा आप लगे रहते हो हमेशा कॉल मैसेजेस कॉल मैसेजेस, तो कोई भी उब जाएगा, किसी को भी बोर हो जाएगा, कोई भी बोर हो जाएगा, ठीक है? तो ऐसा मत करो, ज़्यादा चिपकू मत बनो, जितना ज़्यादा चिपकू बनोगे उतना पार्टनर का इंटरेस्ट जो है आप में से कम होगा, ठीक है? छोटी सी एग्जाम्पल देना चाहूँगी मैं यहाँ पे। जैसे कि मान लो हम जब शॉपिंग पे जाते हैं तो हम मॉल पे ही ज़्यादा जाना पसंद करते हैं, ना कि फुटपाथ पे। बट ऐसा क्यों होता है? मान लो फुटपाथ में भी आपको सेम क्वालिटी का कपड़ा मिल रहा है जो मॉल पे मिलता है, लेकिन फिर भी हम कहाँ पे जाएंगे? हम जाएंगे तो मॉल पे ही जाएंगे, राइट? बट हम ऐसा करते क्यों हैं? क्योंकि मॉल बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है हम लोगों के लिए। वहाँ पे बहुत अच्छी अच्छी ड्रेसेस मिलती है, वहाँ पे माहौल बहुत अच्छा मिलता है जो हम एंजॉय कर सकते हैं, वहाँ पे बैठ सकते हैं, राइट? लेकिन फुटपाथ पे हम नहीं बैठ सकते, राइट? वहाँ पे ऐसा कुछ इंटरेस्टिंग नहीं लगता है हमको जो हमें मॉल पे मिलती है, वही इंटरेस्ट। तो ऐसा ही है, तो खुद को भी इंटरेस्टिंग बनाइए। ऐसा नहीं है कि आपके अंदर क्वालिटी है लेकिन फिर भी आप अपने आप को फुटपाथ की तरह रखोगे तो कोई भी थूक के चला जाएगा ना यार। तो खुद को भी आप मॉल के जैसा सुंदर बनाओ, अच्छे से रहो, अच्छा रहन सहन रखो, अपना ड्रेसिंग सेंस भी आपका अच्छा होना चाहिए। मैं यहाँ पे ये नहीं बोल रही हूँ कि आपको एकदम गोरा होना चाहिए, आपको लंबा होना चाहिए, ये नहीं बोल रही हूँ। रंग रूप मैटर नहीं करता, लेकिन खुद को अच्छे से रखना हर किसी का हक है, ठीक है? और इससे आपका जो कॉन्फिडेंस है वो भी बिल्ड हो सकता है और बहुत हद तक बिल्ड होता भी है। तो अपने आप को बिल्ड करो, अपने क्वालिटी को भी बिल्ड करो, साथ में स्किल को भी बिल्ड करो, ताकि आपको koi ignore ना कर पाए। मतलब जितना टाइम और जितना अटेंशन आप अपने पार्टनर पे लगाते हो ना, उसका फिफ्टी परसेंट भी छोड़ो, उसका टेन परसेंट भी अगर आप अपने ऊपर लगाओगे तो बहुत ही अच्छा होगा आपके लिए, और आपका जो रिलेशनशिप है वो भी लाइफ टाइम के लिए अच्छे से चलेगा और बोरिंग भी नहीं बनेगा, ठीक है? दोस्तों I hope आप सबको आज का video पसंद आया होगा, और अगर video पसंद आया है तो प्लीज़ video को एक लाइक कर दो और चैनल को भी subscribe कर दो। अगर आप पहली बार चैनल को विजिट कर रहे हो तो जितना हो सके video को लाइक और शेयर कर दो और ऐसे ही सपोर्ट करते रहो। Thank you very much.